नमस्कार, the daily show में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र साथी हमदर्द मुकेश कुमार। दोस्तों, ये बहुत खुशी की बात है, ये बहुत हर्ष की बात है कि फ्रीलांस पत्रकार मनदीप पुनिया को जमानत मिल गई है और अब वो आज़ाद हैं, वो अपनी पत्रकारिता फिर से शुरू कर सकते हैं। आपको पता ही है कि 30 जनवरी को पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। उन्हें जो सिंघू बॉर्डर पर जो अटैक हुआ था आरएसएस और बीजेपी के लोगों के द्वारा, उसको कवर करते समय वो पुलिस वहां से उनको उठाकर ले गई थी और काफी देर तक तो पता ही नहीं चला था कि उनको वो कहाँ ले गई है, क्यों ले गई है। बाद में पता चला कि पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है और उनको फिर अगले दिन पेश किया गया तो चौदह दिन की रिमांड पर हिरासत में भेज दिया गया था। लेकिन आज जज ने सुनवाई करते हुए कहा है कि उन्हें बेल न देने का कोई आधार नहीं बनता है और पच्चीस हजार रुपए के मुचलके पर बेल दे दी गई है। जज ने साफ कहा कि एक तो एफआईआर दर्ज करने में ही बहुत देर कर दी गई, दूसरा इस घटना के जो गवाह हैं सिवाय पुलिस वालों के कोई नहीं है। इसका मतलब है कि पुलिस झूठ भी बोल सकती है, झूठी सबूत पेश कर सकती है, इसलिए वो बहुत विश्वसनीय नहीं है। और ये तो पहले दिन से ही लग रहा था कि मनदीप पुनिया से नाराज है पुलिस, इसलिए उसको फंसा रही है, उसको गिरफ्तार करके ले गई है और उसको लंबे समय तक जेल में रखने की उसकी नीयत है। लेकिन मनदीप पुनिया के को लेकर पूरे देश भर में जिस तरह का माहौल बना, निश्चित रूप से उसका असर अदालत पर भी पड़ा होगा, उसको भी पता चला होगा कि दूसरा साइड क्या है, जो पुलिस का वर्जन है वो क्या है और जो जिस तरह की मनदीप पत्रकारिता करते रहे हैं वो क्या है। मनदीप पिछले कुछ सालों से लगातार स्वतंत्र पत्रकारिता कर रहे हैं, फ्रीलांस पत्रकारिता करते हैं। आप में से जिन लोगों को ये न पता हो कि फ्रीलांस पत्रकारिता क्या होती है, वो मैं बता दूं कि बहुत सारे ऐसे पत्रकार हैं देश में जो किसी मीडिया संस्थान से सीधे तौर पर नहीं जुड़े होते हैं। वो असाइनमेंट बेसिस पे कभी इस रिपोर्ट के लिए, कभी वो और कभी खुद से करके भेजते हैं और छप जाती तो उसका उन्हें भुगतान मिलता है। तो इस तरह की रिपोर्टिंग, इस तरह का लेखन बहुत सारे लाखों पत्रकार इस देश में करते हैं। उनके पास प्रेस की तरफ से, मीडिया संस्थान की तरफ से कोई कार्ड, कोई पहचान पत्र नहीं होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो पत्रकार नहीं होते या उनकी प्रतिष्ठा कोई कमतर होती है। आ, मैं भी पैंतीस सालों से लगभग पत्रकारिता कर रहा हूं और कल को अगर मेरे पास कार्ड ना हो तो क्या मुझे पत्रकार मानने से इनकार कर दिया जाएगा? नहीं। लेकिन पुलिस को चूंकि ऐसे लोगों को गिरफ्तार करना है, फंसाना है जो उसकी पोल पट्टी खोल रहे हैं। मनदीप पुनिया ने आखिरकार किया क्या था? यही तो किया था कि जो पुलिस ने, पुलिस के संरक्षण में वो जो दो तीन सौ लोग स्थानीय लोगों के नाम पर आए थे और जिन्होंने किसानों पर हमले किए थे, उनके तंबू तोड़ दिए थे, उनकी वॉशिंग मशीन तोड़ दी थी, उनके तंबुओं में घुसकर तोड़ फोड़ गाली गलौज की थी, पत्थरबाजी की थी और ये सब पुलिस की देखरेख और संरक्षण में हो रहा था, उसी को वो रिपोर्ट कर रहे थे। और उन्होंने ही बाद में ये भी रिपोर्ट किया कि किस तरह से जो लोग आए थे उनमें आरएसएस और बीजेपी के लोग शामिल थे। तो ये जब पर्दाफाश हुआ तो पुलिस एक तरह से बौखला गई और उसने उन पर झूठे आरोप आरोप क्या लगाया कि मनदीप पुनिया ने पुलिस अफसर के साथ बदसलूकी की या उनको अपनी ड्यूटी को अंजाम देने में रुकावट पहुंचाई, जबकि ऐसा कोई प्रमाण नहीं। जो भी वीडियो उपलब्ध हैं, अभी भी उपलब्ध हैं, आप देख सकते हैं इंटरनेट पर, उनमें पुलिस उनके साथ बदसलूकी कर रही है। आखिरकार इतने सारे पुलिस वालों के रहते हुए कोई व्यक्ति कैसे, कोई पत्रकार कैसे हिम्मत कर सकता है उनसे बदसलूकी करने की? ये हो सकता है कि कुछ गर्मा गर्मी कहा सुनी में हो गई हो, लेकिन इससे ज्यादा मारपीट या उस स्तर तक जाने की हिम्मत कोई नहीं करेगा और बेवकूफी भी कोई नहीं करेगा, जबकि ये जानते हुए कि पुलिस किन इरादों के साथ यहाँ खड़ी है और क्या कर रही है। तो एक झूठा आरोप मनदीप पुनिया पर लगाया गया और उन्हें ले जाया गया। दरअसल मनदीप पुनिया के बहाने हम समझ सकते हैं कि किस तरह का आतंक क्रिएट किया जा रहा है किसान आंदोलन के इर्द गिर्द, किसान आंदोलन को बदनाम करने के लिए और किसान आंदोलन की खबरें लोगों तक न पहुंच पाए इसकी व्यवस्था करने के लिए पुलिस, प्रशासन, सरकार, उत्तर प्रदेश की सरकार, हरियाणा की सरकार, जहां जहां भी बीजेपी की सरकारें हैं, पूरी ताकत झोंक रही हैं। एक तो इस आंदोलन में शामिल ना हो लोग उसके लिए, और दूसरा इस आंदोलन की रिपोर्टिंग ना हो, इस आंदोलन के बारे में लोगों को पता न चले, इस बारे में भी उसकी कोशिशें इन सब की चल रही हैं। इसीलिए ये जो पूरा जहां जहां अभी आंदोलन धरने पर बैठे हुए हैं लोग किसान, वहां पर इंटरनेट बंद कर दिया गया है, ब्लॉक कर दिया गया है। वहां अब कहा जा रहा है कि मीडिया कर्मियों के जाने पर भी रोक लगा दी गई है, रोक लगाई जा रही है। मतलब इन किसानों को पूरी तरह से मीडिया से काट दो, अलग थलग कर दो, उनकी गतिविधियां रिपोर्ट ही ना हो, ताकि लोगों को पता ही न चले और लोग उस आंदोलन से जुड़ने ही न पाए। तो ये साजिश थी। तो इसीलिए मनदीप पुनिया को और उनके साथ एक धर्मेंद्र नाम के पत्रकार को भी अरेस्ट कर ले लिया गया था। धर्मेंद्र को दूसरे दिन छोड़ दिया गया था। हो सकता है धर्मेंद्र ने माफी मांग ली हो या एक अंडरटेकिंग दी गई थी, ऐसा सुना है, तो उनको छोड़ दिया गया था। लेकिन मनदीप पुनिया अपने उस पर डटे रहे और उनको जेल में रखने की पूरी कोशिश पुलिस ने की, उसमें वो उसे कामयाबी नहीं मिली। तो इसके अलावा भी देखिए आप, 26 जनवरी की घटना को लेकर आठ पत्रकारों के खिलाफ राजद्रोह के मुकदमे, और ये तमाम पत्रकार देश के वरिष्ठ पत्रकार हैं, जाने माने पत्रकार हैं, राजदीप सरदेसाई हो, मृणाल पांडे हो, या कांग्रेस के नेता शशि थरूर हों, या कारवां मैगजीन के कई संपादक हों, उन सब पर ये आरोप लगा दिए गए कि उन्होंने 26 जनवरी को जो नवरीत सिंह की मौत हुई थी उसके बारे में गलत ट्वीट किए थे। अब गलत ट्वीट क्या होते हैं, इसकी एडिटर्स गिल्ड ने निंदा की है सरकार की और पुलिस की कि इसके आधार पर जो गिरफ्तारी की है उसने वो सरासर गलत है, क्योंकि कई बार घटनाएं आती रहती हैं और बदलती भी रहती हैं, समाचार आते हैं। हम लोग न्यूज़ चैनल में बरसों बरस रहे हैं और अभी भी काम कर ही रहे हैं, तो हमें पता है कि कभी-कभी घटनाएं गलत भी होती हैं, खबरें गलत भी होती हैं और बाद में बदलती भी हैं। तो जो नवरीत सिंह के बारे में पहले खबर आई कि वो पुलिस की गोली से मरा है, बाद में ये खबर आई कि ट्रैक्टर पलटने से मरा है। अब ये पहली वाली खबर जिन्होंने ट्वीट कर दी उनको सरकार ने धर लिया। हालांकि अभी भी ये बिल्कुल साफ नहीं है कि नवरीत सिंह की मौत ट्रैक्टर पलटने से हुई। उसके घर वाले लगातार कह रहे हैं कि उसे गोली लगी थी। आ, उनका दावा है कि वह अस्पताल जहां पोस्टमार्टम हुआ है उनके डॉक्टर ने भी कहा कि गोली लगी, लेकिन मैं कह नहीं सकता हूं। लंदन के द गार्जियन अखबार ने बाकायदा इन तमाम पोस्टमार्टम रिपोर्ट, वीडियो क्लिप्स वगैरह का अध्ययन करके, फोटो का अध्ययन करके वहां के एक सरकारी डॉक्टर ने कहा है कि ये इसमें एक कम से कम एक गोली जरूर लगी है, होने को दो लग सकती हैं लेकिन एक जरूर लगी है, और जिस तरह का की चोटें आई हैं वो ट्रैक्टर पलटने वाली नहीं है। तो एक आ, कहना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से सूचनाओं को दबाने का सिलसिला चल रहा है, हमने हाथरस कांड में भी देखा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने कितनी पर्देदारी की, किस किस तरह से उस घटना को झूठ साबित करने की कोशिश की। रात आधी रात को बिना परिवार वालों की सहमति के उनको शामिल किए बगैर शव का दाह संस्कार भी कर दिया। तो ये तमाम प्रवृत्तियां जो उत्तर प्रदेश में केंद्र सरकार में दिख रही वो ये हैं कि किसी तरह से सूचनाओं को दबा दो, जानकारियों को दबा दो, सच को दफना दो। इसीलिए आप देखिए कि और ये सब काम पत्रकारों को दबाकर, मीडिया को धमकाकर ही किया जा सकता है, क्योंकि जहां भी स्वतंत्र मीडिया होगे, जहां भी जानकारियां पत्रकारों को मिलेंगी वो शेयर करेंगे, और इसीलिए घबराई हुई हैं सरकारें। और आप देखिए कि जो अप्पन की गिरफ्तारी हुई थी, सिर्फ वो कार से अपने तीन लोगों के साथ जा रहे थे हाथरस, और उसी में उनको गिरफ्तार कर लिया गया और आज तक गिरफ्तार हैं। उनकी सुप्रीम कोर्ट तक में मामला चल रहा है, लेकिन उनकी रिहाई नहीं हो पाई, जबकि उनके खिलाफ एक भी सबूत नहीं है कि कुछ, कुछ उन्होंने ऐसा आपत्तिजनक काम किया हो। लेकिन सरकार निशाने पर रख रही है उन तमाम पत्रकारों को, संपादकों को जो सरकार से सवाल पूछते हैं, सरकार के जो दावे होते हैं उनको गलत साबित करने की दिशा में कोई तथ्य सबूत लाकर पेश कर देते हैं। तो सरकार को चिंता इसकी है कि सच सामने ना आए और सच के सामने आने से उसकी, उसका जो नकाब है वो उतर जाता है, जैसा कि किसान आंदोलन के दौरान बार बार हो रहा है, जैसा कि हाथरस में हुआ, जैसा कि और बहुत सारे मौकों पर लगातार हुआ है। और सरकार एक तरह की, अब आप देखिए कि किसान आंदोलन पर पूरी तरह से सेंसरशिप आपको दिखेगी। जो गोदी मीडिया या केंचुआ मीडिया है वो पूरी तरह से नतमस्तक है, वो रेंग रहा है, वो कतई सही जानकारियां देने के लिए तैयार नहीं, बल्कि गुमराह करने वाली जानकारियां परोस रहा है तमाम चीजों को लेकर। तो एक तरफ केंचुआ मीडिया का की ये भूमिका है, दूसरी तरफ जो स्वतंत्र पत्रकारिता करने के वाले लोग हैं उनको दबाया और डराया और धमकाया जा रहा है, उनके खिलाफ मामले दर्ज करवाए जा रहे हैं, उन्हें जेल में ठूसा जा रहा है। ये एक पूरा ट्रेंड हम पिछले तीन चार सालों से देख रहे हैं जो लगातार बढ़ता जा रहा है और ये एक तरह का फांसीवाद है, एक तरह की आ, कहना चाहिए कि जो इमरजेंसी वाली सिचुएशन थी वो उससे आगे की चीज है। ये केवल इमरजेंसी जैसी स्थिति नहीं है बल्कि उसके बाद की स्थिति है, जब बिना का अब इमरजेंसी की घोषणा नहीं हुई है लेकिन वो तमाम काम किए जा रहे हैं जिसमें विरोधी आवाजों को दबाना सबसे बड़ी प्राथमिकता है इन सरकारों की। लेकिन क्या इनका इससे कोई फायदा होगा सरकार का? आ, हो सकता है कि कुछ समय तक ऐसा लगे कि सरकार को फायदा हो रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये चीजें फैलती जाएंगी, लोगों का गुस्सा बढ़ता जाएगा, लोग एकजुट होते जाएंगे और जिन्हें लोकतंत्र रास आता है, जो लोकतंत्र के समर्थक हैं, वो इस तरह की प्रवृत्तियों के खिलाफ एकजुट होंगे। जिस तरह से किसान आंदोलन देखिए आप, उसको दबाने की हर चंद कोशिशें सरकार की तरफ से की गई, लेकिन वो फैलता ही जा रहा है, दूसरे राज्यों में फैलता जा रहा है, उनमें राजनीतिक समर्थन भी आ रहा है, छात्रों का समर्थन भी आ रहा है, विभिन्न वर्ग उससे जुड़ते जा रहे हैं। अब केवल किसान भर ये लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, मजदूर संघ उसके साथ जुड़ चुके हैं। तो ये एक बड़ी लड़ाई का रूप आकार लेता जा रहा है और ये पूरा जो अथॉरिटेरियनिज्म है, जो फांसीवाद है, वाद है, उसके खिलाफ ये एक गोलबंदी हो रही है और ये सरकार को बहुत घातक साबित होगी। तो बेहतर तो ये हो कि सरकार मीडिया का दमन करना बंद करे, ये सेंसरशिप वाली प्रवृत्ति से ऊपर उठे और जो लोकतंत्र का तकाजा है जिसमें बातचीत के जरिए, संवाद के जरिए समस्याओं को सुलझाया जाता है, प्रेस का, मीडिया का सम्मान किया जाता है, मीडिया जो एक वॉचडॉग की भूमिका में रहता है, हम गोदी मीडिया, केंचुआ मीडिया की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो स्वतंत्र मीडिया है, जो सच्ची खबरें लोगों के सामने रखता है ताकि वो सही राय बनाकर सही निर्णय ले सकें, जो उसकी भूमिका है लोकतंत्र में, उसको बचाने की जरूरत है। मनदीप पुनिया का निकलना जमानत पाना ये एक ऐसी ही खबर है। ऐसे बहुत सारे पत्रकार हैं जो अभी भी जेल में हैं, उनकी भी रिहाई की उम्मीद हम करते हैं। उम्मीद करते हैं कि हमारी अदालतें इस मामले में ज़्यादा सक्रियता, प्रतिबद्धता दिखाएंगी, वो सरकारी दबाव में, सरकारी प्रलोभनों में नहीं आएंगी और अपना काम सही ढंग से अंजाम करके इस देश के साथ, इस लोकतंत्र के साथ, इस संविधान के साथ न्याय करेंगी। तो दोस्तों, ये थी आज ये था आज का मेरा डेली शो। उम्मीद है कि आप इसे पसंद करेंगे, इसे लाइक करेंगे और बड़े पैमाने पर शेयर करेंगे ताकि ये बातें दूर दूर तक लोगों तक जाएं। और अब मुझे अनुमति दीजिए, नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।